एंटरप्रेन्योरशिप उठा लिया और फिजिकल एजुकेशन उठा लिया। तो अगर उसने यहाँ पे फिजिकल एजुकेशन उठा लिया प्लस एंटरप्रेन्योरशिप उठा लिया, तो दिल्ली यूनिवर्सिटी बोलेगी हाथ जोड़ के कि आप बीकॉम प्रोग्राम में एलिजिबल नहीं हो। इनफैक्ट दिल्ली यूनिवर्सिटी का हर एक, समझो, हर एक कोर्स बोलेगा आप एलिजिबल ही नहीं हो। बीकॉम प्रोग्राम की एलिजिबिलिटी की पर्सपेक्टिव से अगर मैं बात करूं, दिल्ली यूनिवर्सिटी की बीकॉम प्रोग्राम की एलिजिबिलिटी बताऊं क्या बोलती है कि आप क्या करो, वन लैंग्वेज दे दो, वन लैंग्वेज टेस्ट आपको देना है, ये तो देना ही देना है, प्लस लैंग्वेज में कोई भी लैंग्वेज आप चूज कर सकते हो। आपको थ्री डोमेन्स देने हैं, थ्री डोमेन्स को भी उन्होंने बाइफर्केट कर दिया है। ऐसा आप कर सकते हो, दो डोमेन आप बी वन में से दे दो, एक डोमेन आप बी टू में से भी दे दो, या तीनों के तीनों डोमेन आप बी वन में से दे दो, उस केस में आपको बी टू अटेम्प्ट करने की जरूरत ही नहीं है। अब मान लो थ्री डोमेन में से ये वाला केस हम चूज करते हैं, थ्री डोमेन में से मान लो यहां पे आपने वन डोमेन दे दिया बी वन में से और टू डोमेन दे दिए बी टू में से, दिल्ली यूनिवर्सिटी इस केस में बीकॉम प्रोग्राम में आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट कर देगी। दिल्ली यूनिवर्सिटी इस केस में एग्जाम्पल के तौर पे एक बच्चे ने ली इंग्लिश, एक बच्चे ने ली इंग्लिश, अब उसने स्मार्ट प्ले किया, अरे मैं इंग्लिश ले लेता हूं, बी वन में से कॉमर्स का बच्चा है, बिजनेस स्टडीज ले लेता हूं, बिजनेस स्टडीज तो मैं आराम से क्रैक कर लूंगा, क्लास ट्वेल्थ की आ रही है, बिजनेस स्टडीज ले लेता हूं। और उसने इतना ओवर स्मार्ट प्ले किया, उसने प्लस बी टू में से दो सब्जेक्ट उठा लिए, क्या, एंटरप्रेन्योरशिप उठा लिया और फिजिकल एजुकेशन उठा लिया। तो अगर उसने यहाँ पे फिजिकल एजुकेशन उठा लिया प्लस एंटरप्रेन्योरशिप उठा लिया, तो दिल्ली यूनिवर्सिटी बोलेगी हाथ जोड़ के कि आप बीकॉम प्रोग्राम में एलिजिबल नहीं हो। इनफैक्ट दिल्ली यूनिवर्सिटी का हर एक, समझो, हर एक कोर्स बोलेगा आप एलिजिबल ही नहीं हो। वो बोल रहे हैं इंग्लिश उठानी है, कोई भी लैंग्वेज उठा लेना है, हिंदी उठा सकते हो, मराठी, पंजाबी, कोई भी उठा सकते हो। बी वन में से तुमने बिजनेस स्टडीज उठा लिया, बट बी टू में से सिर्फ एक उठाना है। यहां पे बी टू में स्टूडेंट ने क्या गलती करी, फिजिकल एजुकेशन, फिजिकल एजुकेशन भी उठा ली, एंटरप्रेन्योरशिप भी उठा ली। तो यहां पे मेजरली यहां पे आपकी गलती आ सकती है, दिल्ली यूनिवर्सिटी के फॉर्म्स आपके रिजेक्ट कर दिए जाएंगे। भले ही सीयूईटी के अंदर आप ये कॉम्बिनेशन भर सकते हो। देखो यार ध्यान से समझो, सीयूईटी आपको मना नहीं कर रहा कोई भी कॉम्बिनेशन ऑप्ट करने के लिए। दिल्ली यूनिवर्सिटी एक अलग नॉर्म्स के साथ चल रहा है, सीयूईटी एक अलग नॉर्म्स के साथ चल रहा है। मान लो एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल लेता हूं, एक स्टूडेंट के पास क्लास ट्वेल्थ के अंदर कॉमर्स विदाउट मैथ्स के सब्जेक्ट्स हैं, उसके पास क्या क्या है, एक उसके पास अकाउंटेंसी है, ठीक है जी, एक उसके पास दूसरा सब्जेक्ट है आपके पास बिजनेस स्टडीज, बिजनेस स्टडीज, फिर तीसरा सब्जेक्ट है उसके पास इकोनॉमिक्स, चौथा सब्जेक्ट है उसके पास इंग्लिश, और उसके पास एक फिफ्थ सब्जेक्ट है एंटरप्रेन्योरशिप। एंटरप्रेन्योरशिप मैं लिख देता हूं।
अब दिल्ली यूनिवर्सिटी बोलता है सर आपको वही डोमेन्स देने हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी के बारे में बोल रहा हूं, दिल्ली यूनिवर्सिटी बोलता है you only have to give those domains in your CUET which you have passed in class twelfth. तो दिल्ली यूनिवर्सिटी के पर्सपेक्टिव से क्या ये स्टूडेंट मैथ्स दे सकता है? अब यहां पे दो पर्सपेक्टिव्स की मैं बात कर रहा हूं। दिल्ली यूनिवर्सिटी के पर्सपेक्टिव से ये स्टूडेंट, इसका नाम है रोहन, रोहन क्या मैथ्स दे सकता है? अब मैं बात करता हूं पहले डीयू का पर्सपेक्टिव, फिर सीयूईटी का पर्सपेक्टिव। भाई इस बंदे को, रोहन के पास क्लास ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं थी और इसको मैथमेटिक्स देनी है, तो खुद लॉजिक लगाओ, सीयूईटी के फॉर्म्स के अंदर क्या वो मैथ्स भर सकता है? उसका आंसर है यस, भर सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट डीयू के पर्सपेक्टिव से भले ही एक स्टूडेंट रोहन ने, जिसके पास क्लास ट्वेल्व में मैथ्स नहीं थी, उसने सीयूईटी के अंदर भले ही मैथ्स भर दी हो, दिल्ली यूनिवर्सिटी मैथ्स के स्कोर उसके एक्सेप्ट नहीं करने वाला। यही कैच है। सीयूईटी के फॉर्म्स भरने के लिए तुम्हें उस यूनिवर्सिटी को ध्यान में रखना पड़ेगा जो तुम्हारी इंटेंडेड टारगेटेड यूनिवर्सिटी है। मान लो तुम दिल्ली यूनिवर्सिटी के टॉप नॉच कॉलेजेस टारगेट कर रहे हो और उनकी एलिजिबिलिटी के हिसाब से तुमने वो डोमेन भरे ही नहीं अपने सीयूईटी के फॉर्म में, तो सारा का सारा फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। फॉर्म भरने के बाद भी तुम्हें कोई कॉलेज मिल ही नहीं ना वहां पे। तो हर एक कॉलेज के हर एक कोर्स के आगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, बी वन में से कितने सब्जेक्ट्स लेने हैं, बी टू में से कितने सब्जेक्ट्स लेने हैं, लैंग्वेज में से कितने सब्जेक्ट लेने हैं। तो इसके बारे में यार आपको तो इंफॉर्मेशन पता लगेगी जब आप ढंग से फॉर्म भरोगे और हर एक यूनिवर्सिटी को ढंग से C U E T dot Samarth dot A C dot in के ऊपर चेक करोगे कि इसकी एलिजिबिलिटी है क्या। कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। दिल्ली यूनिवर्सिटी के पर्सपेक्टिव से ये बंदा रोहन मैथ्स भले ही दे दे सीयूईटी के अंदर, हम इसके स्कोर एक्सेप्ट नहीं करेंगे, दिल्ली यूनिवर्सिटी इतना बोलता है। क्या ये बात सही है? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? अब रोहन बोले नहीं नहीं मैं तो अकाउंटेंसी के साथ साथ पॉलिटिकल साइंस भी देना चाहता हूं सीयूईटी के अंदर, तो यस सीयूईटी बोलती है भैया दे दो, कुछ भी दे दो, हमें कोई कंसर्न नहीं है। सीयूईटी के पर्सपेक्टिव से आप दे सकते हो political science, but Delhi university उसको एक्सेप्ट बिल्कुल भी नहीं करने वाली, बिल्कुल भी नहीं करने वाली, बिल्कुल भी नहीं करने वाली, क्योंकि रोहन ने क्लास ट्वेल्व के अंदर वो सब्जेक्ट्स नहीं पढ़े थे। अब जो आपने क्लास ट्वेल्व, कहने की बात इतनी सी है, ये कॉमर्स विदाउट मैथ्स का स्टूडेंट है, इसके बारे में मैं सेशन ऑलरेडी रात को ले चुका हूं। वो क्या भर सकता है अपने डोमेन के अंदर? पहली बात तो एक लैंग्वेज टेस्ट उसको देनी देनी है, और वो क्या भर सकता है भैया, वो अकाउंटेंसी उठा सकता है। अगर वो अकाउंटेंसी उठाएगा तो यस वो बीकॉम ऑनर्स में भी एलिजिबल हो जाएगा, बिजनेस स्टडीज इकोनॉमिक्स उठा सकता है, एंटरप्रेन्योरशिप भी उठा सकता है। जिसमें अकाउंटेंसी, बिजनेस स्टडीज, इकोनॉमिक्स आपके बी वन के सब्जेक्ट्स हैं, एंटरप्रेन्योरशिप बी टू के सब्जेक्ट हैं। अब मान लो आपके पास, इस स्टूडेंट के पास एक और सब्जेक्ट होता है यहाँ पे, एंटरप्रेन्योरशिप के साथ साथ स्टूडेंट के पास फिजिकल एजुकेशन भी होता, एक सिक्स सब्जेक्ट। भाई यहाँ पे मैंने पांच सब्जेक्ट के बारे में बात बोली, वन टू थ्री फोर फाइव, एक सिक्स सब्जेक्ट एंटरप्रेन्योरशिप के अलावा फिजिकल एजुकेशन भी होता, और अगर वो फिजिकल एजुकेशन भी दे देता डोमेन में तो दे सकता है, बट दिल्ली यूनिवर्सिटी एंटरप्रेन्योरशिप या फिजिकल एजुकेशन में से जो बेस्ट स्कोर्स होंगे वो एक्सेप्ट करने वाली है। इसलिए जितने ज्यादा तुम डोमेन दोगे उतना तुम्हारा रिस्क कम होने वाला है, उतने ज्यादा तुम एक्सपेरिमेंटेशन कर सकते हो in terms of your MCQs जो आपके पास आने वाले हैं। हर डोमेन के अंदर 50 एमसीक्यूज आएंगे जिसमें आपको 40 अटेम्प्ट करने हैं। 45 minutes will be given to each domain.